हेलो दोस्तों, हेल्थ टिप्स चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको हल्दी वाला दूध पीने के फायदे बताएंगे। हर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट ज़रूर करें। आइए वीडियो की ओर चलते हैं। हल्दी वाला दूध पीने में जितना स्वादिष्ट लगता है, उतना ही स्वास्थ्य लाभों से भी भरपूर होता है। बचपन से हम देखते आ रहे हैं कि छोटी मोटी चोट, वायरल संक्रमण, सर्दी, खांसी और बुखार आदि समस्याओं होने पर मम्मी हल्दी वाला दूध ज़रूर पिलाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि यह न सिर्फ इम्यूनिटी बूस्ट करने में मदद करता है, बल्कि इससे सेहत को कई अद्भुत लाभ भी मिलते हैं। खासकर सर्दियों में तो रात में मम्मी हल्दी वाली दूध ज़रूर देती है, क्योंकि यह ठंड की समस्याओं के लिए एक अद्भुत टॉनिक है। वैसे तो लोग हल्दी वाला दूध सुबह, दिन या शाम किसी भी समय पी सकते हैं, लेकिन सोने से पहले इसका सेवन करना संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभकारी माना जाता है। यह आपकी दिन भर की थकान को दूर करने में मदद करता है और स्वस्थ नींद को भी बढ़ावा देता है, जो संपूर्ण स्वास्थ्य में अहम भूमिका निभाता है। इस वीडियो में हम आपको सोने से पहले हल्दी वाला दूध के लाभ बताएंगे। नंबर एक, त्वचा के लिए लाभकारी है। त्वचा के कील मुंहासे, दाग धब्बे और कालापन दूर करने में हल्दी वाला दूध बहुत लाभकारी है। हल्दी त्वचा में मेलेनिन के उत्पादन को कंट्रोल करती है, जो त्वचा को उसका रंग प्रदान करता है, साथ ही मुंहासों की सूजन को कम करती है। यह त्वचा की एलर्जी, खुजली और चकत्ते आदि दूर करने में भी मदद करती है। नंबर दो, दर्द से राहत प्रदान करने में फायदेमंद। चोट के घाव की तरह ही हल्दी वाला पीने से शरीर, मांसपेशियों और जोड़ों के दर्द और सूजन को कम करने में मदद मिलती है। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन एक शक्तिशाली एंटी इन्फ्लेमेटरी और प्राकृतिक एंटीसेप्टिक के रूप में काम करता है, जिससे यह सूजन और दर्द से राहत प्रदान करने में बहुत प्रभावी है। नंबर तीन, सर्दी जुकाम को दूर करने में फायदेमंद। जब सर्दी जुकाम होता है तो पूरा शरीर भी टूटने लगता है। इसके साथ अक्सर हमें सिरदर्द की भी समस्या होती है। हल्दी में बहुत से सेहतमंद केमिकल पाए जाते हैं, जिनमें एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद होते हैं। हल्दी जहां हमारे शरीर में जाकर बीमारी पैदा करने वाले कीटाणुओं से लड़ती है, वहीं दूध हमें प्रोटीन देना है, जिससे शरीर को ताकत मिलती है। इस तरह हम जुकाम से होने वाले बुखार, सिर दर्द और बदन दर्द से आराम पाते हैं। नंबर चार, जोड़ों के दर्द में आराम करने में फायदेमंद। हल्दी एक चमत्कारी बूटी मानी जाती है। घरों में हम इसका पिसा हुआ रूप इस्तेमाल करते हैं। इसमें मौजूद करक्यूमिन जोड़ों के दर्द और हड्डियों की समस्या से भी आराम दिलाने में असरदार होता है। हल्दी में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी होते हैं। ये हड्डियों में सूजन और इन्फ्लेमेशन से आराम दिलाने में मददगार होता है। इसके साथ ही दूध में कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है।
करक्यूमिन और कैल्शियम का ये मेल हमारी हड्डियों के लिए बहुत फायदेमंद होता है। नंबर पाँच, इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करने में फायदेमंद। इम्यूनिटी बढ़ाने में एंटीऑक्सीडेंट का बहुत बड़ा योगदान होता है। एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर में बनने वाले फ्री रेडिकल्स को न्यूट्रलाइज करते हैं और शरीर को होने वाले नुकसानों में रोकथाम करते हैं। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन एक बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट है। हल्दी दूध का सेवन आपके शरीर को अंदर से फिट रखने में मददगार होता है। ये शरीर को इन्फेक्शन और बाकी बीमारी से लड़ने में मदद करता है। ये आपके शरीर को अंदर से साफ करता है और टॉक्सिन्स को निकाल बाहर करता है। नंबर छः, वजन घटाने में मदद करता है। हल्दी वाला दूध आंतों को स्वस्थ रखता है। ये वजन कम करने में मदद करता है। आप वजन कम करने वाली डाइट में हल्दी वाला दूध शामिल कर सकते हैं। ये मेटाबॉलिज्म को तेज करता है। ये तेजी से वजन घटाने में मदद करता है। आप नियमित रूप से हल्दी वाले दूध का सेवन कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों और परिवारजनों को शेयर ज़रूर करें।